Hello friends, welcome to mechanical bro. मैं कंटिन्यू करूँगा class tenth arithmetic progression chapter five है। उसके कुछ क्वेश्चंस मैंने कराए थे पिछली वीडियोस में। अब मैं आगे चलता हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री का फोर्थ पार्ट है। तो यहाँ पर हमको गिवन है A three equal to fifteen, S ten equal to one twenty five. हमको फाइंड करना है यहाँ पर डी और ए टेन। तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ इसको ए थ्री को, ए थ्री में लिख सकता हूँ A plus two D equal to fifteen, और यहाँ से मैं एस टेन को लिख सकता हूँ S ten equal to ten by two, two A plus nine D, और एस टेन की जो वैल्यू है वो है वन ट्वेंटी फाइव। तो मैं इसको काट लेता हूँ, ये आ जाएगा मेरा फाइव। तो five into two A plus nine D, इस फाइव को मैं फिर से कट कर लेता हूँ, फाइव वन जा फाइव, फाइव ट्वेंटी फाइव टाइम में कट जाएगा ये। तो ये हमारा यहाँ से बनेगा twenty five equal to two A plus nine D. तो मैं इस इक्वेशन को नाम दे देता हूँ इक्वेशन टू। ये मेरी इक्वेशन टू है और ये मेरी इक्वेशन वन है। तो मैं क्या करूँगा, इक्वेशन वन में से टू को माइनस करूँगा या टू में से वन को माइनस कर देंगे, एक ही बात है। तो मैं इसको माइनस करने से पहले क्या करूँगा, इक्वेशन वन को मैं टू से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ। तो पूरी इक्वेशन को जब मैं टू से मल्टीप्लाई करूँगा, on multiplying equation one by two, तो ये इक्वेशन जो मेरी बनेगी वो बनेगी two A plus four D equal to thirty. तो अब मैं माइनस करता हूँ तो ये हो जाएगा two A plus four D equal to thirty. अब minus two A minus nine D, क्योंकि ये जहाँ प्लस है वहाँ माइनस आ जाएगा और जहाँ माइनस होता है वहाँ प्लस आ जाता है, equal to minus twenty five. तो जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो ये टू ए से two A plus two A minus two A cut जाएगा और यहाँ बचेगा minus five D equal to five, और ये डी की जो वैल्यू आएगी वो आएगी यहाँ से माइनस वन। ये जो आई हमारी डी की वैल्यू आ गई। अब इस डी की वैल्यू को मैं क्या करता हूँ, किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर देता हूँ। मैं इस इक्वेशन में पुट करता हूँ इस डी की वैल्यू को इक्वेशन वन में, on putting the value of d equal to one in equation one. तो मेरे पास ए की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ मैं पुट कर देता हूँ तो ए प्लस टू डी की वैल्यू थी मेरी minus one equal to fifteen. अब ये क्या हो जाएगा, ए इक्वल टू फिफ्टीन, ये इधर माइनस का है तो इधर जाके प्लस का हो जाएगा, प्लस टू, तो ए की वैल्यू आएगी मेरे पास सेवनटीन। ए की वैल्यू आ गई सेवनटीन। मुझे यहाँ से डी पता करना था, डी मेरा आ गया है जो कि था मेरा माइनस वन। अब मुझे ए टेन की वैल्यू पता करनी है, तो ए टेन हमारा क्या होता है, A ten equal to A plus nine D होता है।
तो मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, ए की वैल्यू और डी की वैल्यू इसमें पुट कर देता हूँ, तो मेरे पास ए टेन की वैल्यू आ जाएगी। तो ए की वैल्यू थी मेरी सेवनटीन प्लस नाइन और डी की वैल्यू थी मेरी माइनस वन। तो यहाँ से मैं जब मैं पुट करूँगा तो सेवनटीन माइनस नाइन और ए टेन की वैल्यू आएगी eight, A ten equal to eight. तो ये हमारा क्वेश्चन था, क्वेश्चन थ्री का फोर्थ पार्ट। ऐसे ही बाकी क्वेश्चन हो जाएंगे क्वेश्चन थ्री के। अगर ना हो तो मुझे आप कमेंट, कमेंट कर सकते हैं, मैं सॉल्व करके वीडियोस डाल दूंगा। आगे चलते हैं।